समता स्वतंत्रता न्याय बंधुता शिक्षा संविधान की बात हो। हेलो गाइस, हम लोग इससे पहले मौलिक अधिकार के बारे में चर्चा कर रहे थे और इसी ट्रिक के माध्यम से उम्मीद करते हैं आप लोग गुनगुनाए होंगे, मुस्कुराए होंगे और इसी तरह से आप लोग मौलिक अधिकार का जो छः पार्ट था हमारा उसको आप लोग याद कर लिए होंगे। तो छः पार्ट में से हम लोग दो चीज़ों को चर्चा कर लिए थे, एक समता का अधिकार को और, और दूसरा स्वतंत्रता का अधिकार को, जो लंबी वीडियो में हम लोग पहला भाग में दिए थे। अब जो सेकंड भाग जो हमारा है, सेकंड भाग जो हमारा है वो है शोषण के विरुद्ध अधिकार। ये जो हमारा ये सेकंड भाग है और आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं तीन तीन अधिकार को। कौन कौन से? तो पहला है शोषण के विरुद्ध अधिकार, दूसरा है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार और तीसरा है शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार। तो ये तीनों चीज़ों को आज हम लोग चर्चा करेंगे और आप लोग ध्यान से केवल हमारे साथ बने रहिए। और चलिए आज हम लोग शुरू करते हैं। ये शोषण के विरुद्ध अधिकार हमारा क्या है? जो गीत गाया था उसमें आपको याद होगा, समता स्वतंत्रता न्याय बंधुता शिक्षा संविधान की बात हो। तो आज न्याय, ये हमारा न्याय का जब हम बात करेंगे तो शोषण के विरुद्ध क्या क्या हमें न्याय मिलने का जो अधिकार है वो तो हम लोग जानेंगे तब तो। अब यहाँ पर देखिए, शोषण के विरुद्ध अधिकार जो हमारा आर्टिकल 23 से 24 में है। अब 23 में क्या है भाई? तो यहाँ पर नजर आ रहा होगा बलात् श्रम या बेगार श्रम का रोक, यानी कि कोई आपको बलपूर्वक या फोर्स करके आपको किसी भी कार्य को नहीं करा सकता है। अगर वो कार्य करेगा या किसी भी तरह का कोई भी कार्य करेगा तो वो बेगार में नहीं करेगा, यानी फ्री में नहीं करेगा। उसको किसी न किसी तरह से उसका जो कार्य क्षमता जो था, जो कार्य करने की जो लागत थी, वो उसका मजदूरी उसको देना पड़ेगा, फिर चाहे वो कोई भी कार्य हो। तो इस तरह से आर्टिकल 23 के तहत में कोई भी आपको कोई भी कार्य नहीं करा सकता। अब यहाँ पर देखो, ये आर्टिकल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे हमेशा क्वेश्चंस आते हैं। आर्टिकल्स 24 कहता है बाल श्रम का निषेध। इसी के तहत में बहुत सारे पदाधिकारी भी फंसे, हमारे क्षेत्र में भी फंसे हैं। तो आप लोग इसमें ध्यान रखना, बाल श्रम का निषेध का मतलब है 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को किसी भी खतरनाक जगह पर आप उसको काम नहीं करा सकते हो, ये इलीगल है और इसको मौलिक अधिकार में डाला गया है। यानी कि देखो यहाँ पर बाल श्रम का निषेध और 14 वर्ष से कम उम्र के किसी भी बच्चों को आप काम नहीं करा सकते हैं, ये हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 24 कहता है। आप किसी को भी फोर्स कराकर काम नहीं कर सकते हैं बच्चों को, और वैसे जगह पर तो बिल्कुल भी नहीं जो फैक्ट्रीज वगैरह हो, जहाँ पर डेंजर हो, जिनकी आँख खराब होने की या किसी तरह से अपंगता होने की जो वहाँ जहाँ ज़्यादा खतरा हो, वहाँ पर आप बिल्कुल भी नहीं करा सकते, किसी होटल वगैरह में नहीं करा सकते।
और एक तरफ जो हमने देखा था शिक्षा का अधिकार, जब हम लोगों ने चर्चा कर रहा था तो उसमें देखा था 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान है। यानी कि एक तरफ आप बाल श्रम नहीं करा सकते हो, किसी भी तरह से काम नहीं करा सकते हो, और दूसरी ओर उनको निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था की गई है। यानी कि अगर आप किसी तरह से कुछ करना चाहते हो तो उन बच्चों को यार स्कूल में एडमिशन करा दो, निःशुल्क वो पढ़ेंगे, अच्छे रहेंगे, है ना। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट हम लोग आर्टिकल्स की चर्चा करते हैं। आर्टिकल्स की चर्चा करने से पहले आप लोग को याद होगा न्याय बंधुता, वो जो मैंने दो लाइन जो गीत गुनगुना रहा था अभी, उसी में आपका बंधुता शब्द है, और बंधुता हमारा किस चीज़ को दर्शा रहा है? धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। ये धर्म वाला मामला है, इसलिए आप लोग इसको बारीकी से समझना। अब इसमें क्या कहता है, आर्टिकल 25 के तहत में हम किसी भी धर्म को मान सकते हैं। यदि हमारी उपासना किसी भी धर्म को लेकर अच्छी है, चाहे वो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन, कोई भी धर्म हो, हम उसको स्वेच्छा से अपना सकते हैं। कोई हमको रोक नहीं सकता है या कोई हमको फोर्स करके मना नहीं कर सकता है। तो ये हमारा आर्टिकल 25 के तरफ धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया। हम किसी भी धर्म को अपना सकते हैं, हम उसकी उपासना कर सकते हैं। अब गाइस यहाँ पर देखना आर्टिकल 26 जो है हमारे बीच में, वो कहता है धार्मिक आयोजन साथ में संस्थान का निर्माण कर सकते हो, धार्मिक संस्थान का निर्माण कर सकते हो और धर्म का प्रचार प्रसार कर सकते हो। इसमें कोई भी रोक टोक नहीं है। गवर्नमेंट तो क्या, कोई दूसरे समुदाय के लोग भी आपको नहीं रोकेंगे, लेकिन वो शांतिपूर्ण हो। ऐसा नहीं है कि आप धर्म के नाम पर तो कर रहे हो, लेकिन आप देश विभाजन या किसी और तरह से लोगों को लड़ाने झगड़ाने का कार्य अगर आप कर रहे हो, उस तरह का प्लानिंग कर रहे हो, तो ये निषेध हो जाएगा, कानूनन अपराध हो जाएगा। परंतु आप सद्भावना से प्रेम पूर्वक यदि आप किसी धार्मिक कार्य का आयोजन करते हो और साथ में उस धार्मिक संस्थान का निर्माण करते हो और उसका प्रचार प्रसार करते हो, तो किसी भी तरह का कोई रोक टोक नहीं होगा। इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखना। अब आर्टिकल 27 है आपके बीच में, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, तो इसमें इंपॉर्टेंट ये है कि गवर्नमेंट आपको कर में छूट देगी, जो टैक्स लगते हैं उसमें छूट देगी। जैसे आप मान लीजिए एकदम भव्य तरीके से हमारे हजारीबाग में कोई धार्मिक कार्यक्रम लगा रहे हो और उसमें आपको पानी की ज़्यादा ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा लोग आएंगे, श्रद्धालु लोग आएंगे, तो उनको पानी की व्यवस्था करेगी गवर्नमेंट भी कर सकती है। तो ये हमारा हो जाता है आर्टिकल्स 27 के तहत में ये अधिकार दिए गए हैं। आर्टिकल्स 28 क्या कहता है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार में, तो ये कहता है सरकारी शिक्षण संस्थान, सरकारी संस्थान हो जो शिक्षण शिक्षा देती हो, वो किसी धर्म विशेष शिक्षा नहीं दे सकती, वो उसको स्ट्रिक्टली मना किया गया है। इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखोगे। आर्टिकल्स 28 के तहत में आप किसी भी सरकारी शिक्षण संस्थान में आप किसी धर्म विशेष प्रार्थना या उपासना या उसका प्रचार प्रसार किसी भी तरह का कुछ नहीं कर सकते हो, धार्मिक शिक्षा आप नहीं दे सकते हो। ये हमारा आर्टिकल्स 28 के तहत में निहित है। इसलिए आपको इस बात को ध्यान रखना चाहिए और कभी भी उस तरह का गलत कार्य आप सरकारी शिक्षण संस्थान में विशेषकर आप कभी भी उस तरह का धार्मिक शिक्षा बिल्कुल भी ना दें। एक बार मैं रिवीजन करा देता हूँ। शोषण के विरुद्ध जब अधिकार आएगा तो इसमें सिर्फ और सिर्फ हमारा दो अधिकार है, तेईस और चौबीस। तेईस में तो हमारा है बलात्पूर्वक कार्य कोई नहीं करा सकता है, यानी बलात् याद रखना, और चौबीस में हमारा है बाल, यानी कि बलात् और बाल, यानी कि बाल श्रम का निषेध, किसी भी चौदह वर्ष के बच्चों को आप काम में नहीं लगा सकते। उसके बाद है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। तो पहला में क्या है, आर्टिकल्स 25 में आपको धार्मिक स्वतंत्रता यानी कि आप किसी भी धर्म को मान सकते हो, याद रखना। धर्म स्वेच्छा से ग्रहण करने का अधिकार 25, यानी कि कोई भी धर्म मान सकते हैं 25। और 26 में धर्म का संस्थान निर्माण कर सकते हो, उसका प्रचार प्रसार कर सकते हो, आयोजन कर सकते हो। और 27 जो है उसमें क्या है सबसे खास बात कि कर में छूट मिलेगा, गवर्नमेंट के द्वारा धार्मिक कार्यों के लिए छूट मिलेगा। और 28 है क्या, किसी भी सरकारी संस्थान में आप किसी भी धर्म विशेष का शिक्षा आप नहीं दे सकते हो। ये आपको रिवीजन करा दिया। अब हम लोग देखते हैं आर्टिकल्स 29 और 30। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अब हम लोग moulik adhikar का पांचवा पार्ट हम लोग चर्चा करेंगे, जिसमें हमारा है शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार, जो हमारा है आर्टिकल्स 29 टू 30। इसमें मूलतः जो फोकस किया गया है वो अल्पसंख्यक वर्ग को लेकर फोकस किया गया है। जैसे आर्टिकल्स 29 में ये कहता है अल्पसंख्यकों के अधिकारों का संरक्षण करेगा, अल्पसंख्यक अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण। अब इसमें क्या है तो आप लोग ध्यान देना, इसमें कहता है भाषा, बोली, वेशभूषा, लिपि आदि जो भी होते हैं उनके, जो अल्पसंख्यक वर्गों के में जो भी आएंगे वो सारे के सारे चीज़ों का प्रचार कर सकते हैं। अगर अल्पसंख्यक के द्वारा किसी भी तरह का शिक्षण संस्थान स्थापित किया गया है तो किन्हीं को प्रवेश को लेकर रोका नहीं जाएगा, ना रोका जाएगा और ना उनके साथ में भेदभाव किया जाएगा, किसी भी तरह का भेदभाव नहीं, चाहे वो धर्म से हो, क्षेत्र से हो, जाति से हो, लिंग से हो, किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा। एक चीज़ आप लोग को यहाँ मैं क्लियर कर दूँ, यहाँ अल्पसंख्यक का मतलब सिर्फ मुस्लिम कम्युनिटीज़ नहीं है, यहाँ पर बौद्धिस्ट भी आ सकते हैं, जैन भी आ सकते हैं, सिख भी आ सकते हैं, मतलब जो भी हैं ये वो अल्पसंख्यक में चले जाएंगे और उनके द्वारा उस तरह का अगर निर्माण किया गया है तो उसके लिए ये सारे आर्टिकल्स हमारे बीच में हैं आर्टिकल्स 29 के तहत में। आर्टिकल 30 जो चर्चा करता है, ये आर्टिकल्स 30 जो चर्चा करता है वो कहता है अल्पसंख्यक वर्गों को अपनी पसंद के शिक्षण संस्थान की स्थापना करने और धार्मिक प्रचार और धार्मिक प्रचार और धार्मिक प्रचार का अधिकार है। यानी कि जो आर्टिकल्स 30 है उसमें क्या करते हैं कि अल्पसंख्यक लोग किसी भी प्रकार का धार्मिक शिक्षण संस्थान स्थापित कर सकते हैं और अपने धर्म की प्रचार प्रसार कर सकते हैं। यहाँ एक छोटा सा एग्जांपल मैं देना चाहूँगा, जैसे कि आप देखोगे मुस्लिम कम्युनिटीज़ के लोग होते हैं कि मदरसा वगैरह निर्माण करते हैं, क्रिश्चियन धर्म के लोग होते हैं मिशनरी स्कूल का निर्माण करते हैं, जिसमें से बच्चों को सभी को आमंत्रित है, वो सभी एडमिशन ले सकते हैं, लेकिन उनका जो शिक्षा व्यवस्था होगा वो ईसाई धर्म के आधार पर होगा। अगर मुस्लिम कम्युनिटी से अगर आप मदरसे में जाते हैं तो वहाँ पर क्या होगा, इस्लामिक दृष्टिकोण से वहाँ पर शिक्षा दी जाएगी। बौद्धिस्ट लोगों का है, जैन लोगों का है, जो भी है, अगर इस तरह से उस शिक्षण संस्थान में आप एडमिशन लेते हो तो आप बेशक आपको उसी के आधार पर पढ़ना होगा, क्योंकि वो क्या कर रहे हैं ना कि शिक्षा के साथ साथ में आपको आपके साथ में वो धार्मिक प्रचार भी करना चाह रहे हैं, यानी कि वो अपने धर्म का प्रसार प्रसार करेंगे ताकि लोग ज़्यादा उनसे जुड़े। इस तरह के अधिकार हमारा आर्टिकल 30 में दिया गया है। तो गाइज ये हमारा आज का टॉपिक खत्म होता है। आज मैंने बताया था पार्ट टू में, पार्ट टू में आज हम लोग इसी को चर्चा करने वाले थे। तो ये जो तीन था हमारा, पहला क्या था शोषण के विरुद्ध अधिकार, दूसरा क्या था धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, और तीसरा हमारा क्या था अभी जो है वो है शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार। अब जो हम लोग नेक्स्ट क्लास में जो चर्चा करेंगे वो होगा हमारा आर्टिकल्स 32 से 35, जिसमें हमारा संवैधानिक उपचारों का अधिकार निहित है। तो उम्मीद करते हैं ये भाग दो भी समझ में आया होगा, और अगर समझ में आया होगा तो प्लीज़ आप हमारे वीडियो को लाइक कर दें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड सर्किल में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे इस चैनल में ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़े। मैं बहुत जल्द लाइव क्लासेस लेने के लिए सोच रहा हूँ और उसके लिए भी व्यवस्था की जा रही है। तो आपने हमारे इस वीडियो को देखा इसलिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोग फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye, take care, love you to all. समता स्वतंत्रता न्याय बंधुता शिक्षा संविधान की बात हो, समता स्वतंत्रता न्याय बंधुता शिक्षा संविधान की बात हो। Thank you, bye bye, take care, love you to all.
Hello friend, my name is Riya. मेरे प्रणव भैया का चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। Thank you.